हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? एक और नई हेल्थी और टेस्टी रेसिपी के साथ आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। ये देखिए कितना बढ़िया dosa बनकर तैयार हुआ है, जिसे हमने सांभर के साथ सर्व किया है। बहुत ही कम समय में ये dosa बनकर तैयार हो जाता है। इसके लिए हमने वन थर्ड कप oats लिया है। Oats को हम दो मिनट के लिए गैस पर रोस्ट कर लेते हैं। Oats हमारा रोस्ट हो रहा है। ये dosa बहुत जल्दी कम समय में बनकर तैयार हो जाता है। ब्रेकफास्ट के लिए ये बहुत ही ज़्यादा हेल्थी भी है। चलिए तो Oats हमारे रोस्ट हो चुके हैं। जब ये बिल्कुल ठंडे हो जाएं तब इसे हम मिक्सी के जार में डालकर पीस लेंगे। ये देखिए Oats हमारे पिस चुके हैं। चलिए तो फटाफट से हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब इसमें आधा कप हम चावल का आटा डालेंगे। अगर चम्मच से नापिए तो ये पाँच बड़े चम्मच आटा है। और वन फोर्थ कप इसमें हमने सूजी ली है, तीन चम्मच सूजी, एक कप इसमें हमने पानी डाला है और सभी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं हम। डोसे के बैटर में कोई भी लम्स नहीं होना चाहिए। खूब अच्छे से आप इसे चलाते हुए मिक्स कर लीजिए। चलिए आधे घंटे के लिए हमने इसे रख दिया था। अब इसमें हम कटी हुई अदरक डालेंगे। ये आधा इंच अदरक थी, दो हरी मिर्च बारीक चॉप की हुई। ये एक मीडियम साइज का प्याज है, इसको भी हमने बहुत बारीक चॉप किया है। कुछ करी पत्ते हाथों से तोड़कर इनको भी हम डाल देते हैं। साथ में कटा हुआ हरा धनिया, एक चम्मच जीरा, आधी चम्मच काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा नमक। नमक आप स्वाद के अनुसार डालिए। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सूजी डालने से बैटर थोड़ा सा हमारा गाढ़ा भी हो गया है। अब इसमें हम पानी और डाल देते हैं। यहाँ एक कप पानी हमने और डाल दिया है। ये देखिए हमारा ओट्स डोसे का बैटर कुछ इस तरह का होना चाहिए, बिल्कुल फ्लोरिंग जैसा। बस अब तवे को हम थोड़ा सा तेल लगाकर ग्रीस करेंगे।
कटोरी से डोसे का बैटर लेंगे और तवे पर चारों साइड हम इसे फैला देंगे। ये काम हम हाई फ्लेम पर करेंगे। गैस की फ्लेम हम हाई रखेंगे। ऊपर से डोसा जब अच्छे से सूख जाएगा तब इसे हम थोड़ा सा तेल लगाकर ग्रीस कर देंगे। ये देखिए कितनी आसानी से हमारा डोसा निकल गया है। ये देखिए एक डोसा बनकर तैयार हो गया। सारे डोसे इसी तरह हम बनाकर तैयार कर लेंगे। इन्हें हमने सांभर के साथ सर्व किया है। ये देखिए कितना क्रिस्पी डोसा बनकर तैयार हुआ है। बहुत कम समय में ये ब्रेकफास्ट बनकर तैयार हो भी हो जाता है। कैसी लगी आपको ये रेसिपी कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। और यदि रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.